जैसा कि आपको पता है, हम लोग World History का सीरीज चला रहे हैं जिसमें हम लोग Reformation मूवमेंट यानी कि धर्म सुधार आन्दोलन को अभी कवर कर रहे हैं। इसमें हम लोग ऑलरेडी पुनर्जागरण को कवर कर चुके हैं। धर्म सुधार आन्दोलन का ये तीसरा लेक्चर है। इसमें भी हम लोगों ने दो लेक्चर कर रखा है। डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप पिछले सारे लेक्चर्स को एक्सेस कर सकते हैं। आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। आज के इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं medieval organisation and influence of the church, यानी कि चर्च का मध्यकालीन संगठन और प्रभाव, यानी कि मध्यकालीन जो समय चल रहा था, जो पीरियड चल रहा था, जिसको मिडिल एजेज के नाम से जानते हैं, जो कि आ, कहीं पे एज ऑफ डार्कनेस भी बोला जाता है, अंधकार का युग, तो वो मध्यकालीन पीरियड में आखिर चर्च का संरचना कैसे होता था। जैसे अभी देश में क्या है, सबसे ऊपर प्रेसिडेंट है, फिर उसके बाद वाइस प्रेसिडेंट, ऐसे पोस्ट जो बना हुआ है तो एक तरह से सिस्टम बना हुआ है, हर कंट्री का अपना अपना सिस्टम होता है। तो मेडिएवल एजेज में चर्च का सिस्टम कैसा चल रहा था, जो रोमन कैथोलिक चर्च था उसमें कौन से पोस्ट कैसे आते थे, सबसे ऊपर का हम लोग बात करेंगे, नीचे का तो कोई ऐसे भी बात नहीं करता है। जब भी बात होता है तो टॉप का ही बात होता है, कहीं भी रियल लाइफ में भी। तो हम लोग देखेंगे कि सबसे ऊपर कौन थे, उनका क्या इन्फ्लुएंस था। तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं, छोटा सा लेक्चर है। मेरा नाम है Dhananjay Singh, welcome to arts study made easy. At the top level of church organizational system was the bishop of Rome known as the Pope. तो सबसे ऊपर में क्या आता था, चर्च का जो संगठनात्मक जो उसका व्यवस्था था उसमें सबसे ऊपर आते थे जो रोम के बिशप थे, यानी कि बिशप एक वो व्यक्ति होता है, सॉरी बिशप एक वो व्यक्ति होता है जो क्लर्जियों का एक तरह से हेड टाइप का होता है, या जो रिस्पेक्टेड clergy टाइप का आदमी होता है, उसको बिशप बनाया जाता है। तो जो रोम का बिशप था वही सबसे ऊपर माना जाता था चर्च के ऑर्गेनाइजेशनल सिस्टम में, यानी कि दुनिया में और कहीं भी चर्च है और कोई भी अगर बिशप है तो उस बिशप को pope नहीं माना जाएगा। जो रोम का, जो इटली का राजधानी था वहाँ पे रोम में, वहाँ का चर्च का जो बिशप होता था उसको pope बोला जाता था, और वही सर्वे सर्वा होता था चर्च के ऑर्गेनाइजेशनल सिस्टम में। जैसे हमारे देश में सबसे ऊपर प्रेसिडेंट आते हैं, जिनको फर्स्ट सिटीजन ऑफ इंडिया कहा जाता है, जिनके पास बहुत सारे पावर्स भी हैं। हालांकि वो थोड़ा कंट्राडिक्टरी है, कुछ लोग बोलते हैं कि प्राइम मिनिस्टर के पास ज़्यादा पावर है, रियल पावर प्राइम मिनिस्टर के पास ज़्यादा है, लेकिन कुछ संवैधानिक पावर्स हैं जो कि प्रेसिडेंट के पास ज़्यादा होता है। तो इसमें कोई कंट्रोवर्सी नहीं है बिशप वाले में, ठीक है। इसमें बिशप जो थे रोम के, जिनको pope कहा जाता था, वो सर्वे सर्वा थे, यानी कि सारे पावर्स जो थे उनके, मतलब बराबर किसी के पास था ही नहीं, सारे पावर्स उनके अंडर में ही थे।
अब ये जो pope बनते थे तो इनको इलेक्ट कौन कर, करता था और कितने दिनों के लिए ये इलेक्ट होते थे? तो ये जो pope थे इनको ग्रुप ऑफ clergy, एक clergy यानी कि जो पादरियों का समूह होता था जिनको कार्डिनल बोला जाता था, जिस ग्रुप को कार्डिनल बोला जाता था, तो उस ग्रुप के द्वारा, cardinals के द्वारा pope को इलेक्ट किया जाता था। और pope का टर्म क्या होता था? तो लाइफ, फॉर लाइफ, यानी कि जब तक pope जिंदा रहेगा तब तक वो इस पोस्ट पे बना रहेगा, उसको किसी भी तरीके से हटाया नहीं जा सकता। वो ऑल इन वन होता था, सर्वे सर्वा, यानी कि उसके ना कोई बराबर में होता था ना कोई ऊपर में होता था, यानी कि उसको रिमूव नहीं किया जा सकता था, ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल होता था उसको हटाना। Pope had the monopoly to intervene in the areas other than a specific religious rite. तो अभी तो हम लोग ऑर्गेनाइजेशन उसका देख लिया, अब इन्फ्लुएंस देखते हैं, छोटा लेक्चर है। तो pope का इन्फ्लुएंस क्या था? तो इन्फ्लुएंस ये था कि pope के पास मोनोपोली था इंटरवेन करने का उन एरियाज में जो कि रिलीजियस राइट के बाहर भी आते थे। देखिए जैसे चर्च हो गया, तो चर्च का काम क्या था? धर्म से रिलेटेड जो भी आ, जो कार्य है उसको करना। तो pope चर्च का मालिक है एक तरह से, तो pope का भी राइट क्या हुआ, जो धर्म से रिलेटेड जो क्षेत्र है उसमें कार्य करना। लेकिन ये जो pope होते थे, जो मतलब चर्च के हेड होते थे सारे चर्चों के, तो उनके पास मोनोपोली होता था। मोनोपोली होता है एकाधिकार, यानी कि ऐसा अधिकार जो किसी एक ही व्यक्ति के पास हो, दूसरे किसी के भी पास नहीं हो। तो pope के पास इस तरह का एकाधिकार था कि वो रिलीजियस राइट के अलावा और भी क्षेत्र में जो है दखल अंदाजी कर सकते थे। जैसे समाज के क्षेत्र में कुछ करना चाहें, कोई इंटरवेंशन कर दे, तो उनके पास ये पावर था कि वो कर सकते थे। राजनीति के क्षेत्र में कि कोई अगर राजा बन रहा है तो नहीं, ये राजा नहीं बनेगा, कोई और राजा बनेगा, या ये राजा को हटा देना चाहिए, तो ये सब काम भी वो कर सकते थे। इतने ज़्यादा पावरफुल और इतना ज़्यादा उनका इन्फ्लुएंस हुआ करता था। The Pope could annul the civil law of any Christian country, marriage, divorce, will, succession. तो सिविल लॉ जितने भी क्रिश्चियन कंट्रीज के थे, यानी कि pope के अंडर में सबसे पहले वो एरिया आता था जो क्रिश्चियन डोमिनेटेड था, यानी कि ऐसे एरिया जहाँ पे क्रिश्चियन धर्म के फॉलोअर ज़्यादा थे, उन सब के सर्वे सर्वा pope होते थे। pope के पास इतना पावर था कि वो सिविल लॉ को चाहे तो रद्द कर सकते हैं किसी भी क्रिश्चियन कंट्री के, और इसके अंडर वो लॉ आते हैं जो शादी विवाह से संबंधित हो या जो तलाक से संबंधित हो, जो विल, विल यानी कि होता है वसीयत, और सक्सेशन यानी कि उत्तराधिकार। तो इन चार सिविल लॉ में वो किसी भी लॉ को कहीं किसी भी कंट्री के चाहे तो वो रद्द कर सकते थे। Along with this, इसके अलावा he also had the monopoly to collect tax from the entire Christian land area. इसके अलावा इनके पास इस बात का भी मोनोपोली होता था कि वो क्रिश्चियन डोमिनेटेड जितने भी एरियाज थे उसमें से वो लैंड टैक्स कलेक्ट कर सकते थे या और जो भी टैक्स वो चाहे कलेक्ट करना वो कलेक्ट कर सकते थे, कोई उनको रोक नहीं सकता था या कोई और कलेक्ट नहीं कर सकता था उनके नाम पे, क्योंकि उनका एकाधिकार होता था। चर्च में ये नहीं है कि कोई और भी उनके नाम पे कलेक्ट कर ले। हालांकि बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचारी होने लगा था, बहुत लोग भी चर्च के नाम पे, pope के नाम पे भ्रष्टाचार करने लगे थे, जिसके कारण ये धर्म सुधार आंदोलन हुआ था। लेकिन pope के पास ये सारी क्षमताएं थी कि वो चाहे तो किसी भी क्रिश्चियन डोमिनेटेड लैंड एरिया से टैक्स को कलेक्ट कर सकता था। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही। I hope कि आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। लेक्चर अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much for watching, stay tuned with us.